Hello everyone, let us know this word, incarcerate. Part of speech verb होता है, और incarcerate का मतलब होता है to keep someone in a prison. किसी को कैद करके रखना, किसी को जेल में रखना, वैसे तो आपने जेल में रखने के लिए बहुत सारे वर्ड सुन रखे होंगे, कि हमने उसे जेल में बंद कर दिया, हमने उसे जेल में लॉक कर दिया, बट ये वर्ड जो है, वो काफी special है और काफी specific तोर पर यूज किया जाएगा, अगर इस वर्ड का noun form आप देखोगे, तो incarceration होता है, noun form, किसी भी शब्द का verb form, noun form जानना बहुत ज़रूरी होता है, हो सकता है, वही वर्ड, एक से जादे पार्ट और speech का काम भी करे, अगर आप इसका synonym देखो, तो confine करना, imprison करना, confine करने का मतलता है, सिमित कर देना, अगर किसी चीज़ को, next video में हम इस confine सब्द को देखेंगे, बट अभी आज आज आप ये समाझे लिए, कि incarcerate का synonym होता है, confine या फिर imprison, अब अगर आप इसे daily use में ले आना है, तो आप देखो कैसे समझोगे, the court will incarcerate, ये जो court है वो incarcerate करेगा, किसको करेगा, suspect को, if he is found guilty by jury, अगर वो उसे guilty की द्वारा, sorry, उसे jury की द्वारा क्या पाया जाता है, guilty, he is found guilty मतलब passives है, यदि उस व्यक्ति को, यानि कि उस suspect को guilty पाया जाता है, तो court उसे क्या करदेगा, incarcerate करदेगा, clear, next example देखो, we were incarcerated, passive was है, we were incarcerated, हम फस चुके थे, हम restricted हो गए थे, हम उस जगह पे कैद हो गए थे, कहां पे, in that broken elevator, उस टूटे हुए, broken elevator मतलब टूटे हुए, elevator में, for four hours, चार घंटों के लिए, इस वीडियो में इतना ही, next video में फिर एक नए वर्ड, उमीद है कि confine के साथ में देंगे, thank you,